bihar की सियासत के लिए आज का दिन बेहद अहम है, क्योंकि आज कुछ नया हो सकता है। कहा यह जा रहा है कि JDU bjp का गठबंधन टूटने वाला है। इसकी बानगी आज सुबह से दिखना शुरू हो गई है। हम JDU RJD की अलग अलग बैठक होनी है, इसके अलावा महागठबंधन की बैठक है और नीतीश के घर विधायकों का आना भी शुरू हो चुका है।
और आज में सबकी नजरें पटना में इसलिए टिकी हैं क्योंकि दो अहम मीटिंग है। एक जो तस्वीर इस वक्त आप देख रहे हैं ये है राबड़ी देवी के घर के बाहर हम जो तस्वीर देख रहे हैं, जहां पर विधायक पहुंच रहे हैं RJD के और यहां पर बैठक हो रही है RJD की। दूसरी तस्वीर आ रही है मुख्यमंत्री आवास से, जहां पर जो जेडीयू के विधायक हैं और साथ ही साथ जो सांसद है वो पहुंच रहे हैं, वहां पर मीटिंग हो रही है। ऐसे में अब देखना है कि ऐलान क्या होता है। क्या ऐलान ये होगा कि हम वापस वही करने जा रहे हैं जो पहले भी कर चुके हैं, या फिर अगर कुछ नया होगा तो क्या नया होगा, इसको लेकर अब सस्पेंस बरकरार है। तो bihar में इस वक्त सस्पेंस का दौर है और ये जो सस्पेंस है और इस तरह से बढ़ा दिया गया क्योंकि जो RJD के विधायक पहुंच रहे हैं वो सवालों का जवाब नहीं दे रहे हैं। दूसरी तरफ RJD ने कह दिया कि उनके कोई भी विधायक हो फोन का इस्तेमाल नहीं करेंगे, उनका जो पूरा का पूरा जो पैनल था प्रवक्ताओं का उसे भी भंग कर दिया गया है। और सीधा हम रुख करते हैं हमारे संवाददाता पवन का, जो इस वक्त मौजूद हैं राबड़ी देवी के घर के बाहर। पवन, आपके पीछे हम देख पा रहे हैं हलचल बहुत तेज है, जरा दिखाइए हलचल किस तरह की है और कितने विधायक है जो इस वक्त पहुंच चुके हैं और कितना इंतजार हो रहा है।
जी बिल्कुल, आपको मैं तस्वीरें दिखाना चाहूंगा। इस वक्त राबड़ी देवी के आवास पर हम मौजूद हैं, जहां RJD के विधायक पहुंच रहे हैं और यही वो जगह है जहां आज ये तय होना है कि क्या एक बार फिर महागठबंधन में nitish kumar शामिल होंगे या नहीं। कह सकते हैं कि जहां हम मौजूद हैं ये किंग मेकर जगह है और वहां पीछे आप देखेंगे यहां से लगभग 100 मीटर दूर nitish kumar का आवास है, वो यानी डिसीजन मेकर का घर है। तो कुल मिलाकर आज डिसीजन क्या होना है इसको लेकर सभी के बीच संशय है। संकेत स्पष्ट है, जो जानकार और पत्रकार संकेत समझने की कोशिश करते हैं वो कह रहे हैं कि एक बार फिर महागठबंधन में nitish kumar RJD के साथ आ सकते हैं, लेकिन इतना सरल सपाट ये पूरा मामला है नहीं, क्योंकि nitish kumar और जेडीयू की सबसे बड़ी कसक ये है कि वो बड़े भाई की भूमिका से होते हुए छोटे भाई की भूमिका तक आ गए, जिसके लिए वो चिराग पासवान मॉडल को दोषी बताते हैं, जो संकेत है कि bjp से नाराजगी है, बड़े भाई की भूमिका में bjp है। लेकिन यहां जो किंग मेकर हैं tejashwiyadav या कहें कि RJD, वो भी अब संख्या बल में 79 है और जेडीयू के पास 43 हैं। तो कुल मिलाकर अगर nitish kumar महागठबंधन में शामिल होते हैं तो यहां भी वो जूनियर पार्टनर की भूमिका में होंगे और बार्गेनिंग जो चल रही है या कहें कि जो बातचीत हुई है उसमें सभी बड़े-बड़े मंत्रालय RJD की तरफ से मांगे गए हैं।
india tv हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।